गया है बखीरा पक्षी विहार स्थित है। चलिए बताइएगा बखीरा पक्षी विहार जो स्थित है वो आपके कहां पर स्थित है, इसका आंसर दीजिएगा। चलिए बखीरा पक्षी विहार बताइएगा भाई, सभी लोग जवाब दीजिए, बखीरा पक्षी विहार जो है कहां पर है। लेकिन लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा भाई, जितने लोग जुड़ जाते हैं पहले ही लाइक शेयर कर दिया करें, ठीक है ना। चलिए बखीरा पक्षी विहार जो स्थित है, ऑप्शन हो जाएगा आपका बी नंबर है संत कबीर नगर, इसका ऑप्शन बने आपका बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्न वृक्षों में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट उत्पन्न करता है? पर्यावरणीय संकट उत्पन्न करता है, इनमें से कौन सा वृक्ष है जो कि आपने हमेशा से पढ़ा होगा। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, तो टू का ऑप्शन बने आपका डी नंबर है, याद रखिए यूकेलिप्टस, इसका ऑप्शन बने आपका डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? प्रदेश में नवाबगंज जो पक्षी विहार है ये कहाँ पर स्थित है, इसका आंसर थ्री के ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो थ्री का ऑप्शन जो आपका डी नंबर आपके उन्नाव में है, जिसका नया नाम है चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार, ऑप्शन बनेगा आपका यहाँ पर डी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? चलिए बताइएगा कि प्रदेश में किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी, यहाँ पर आंसर राइट, राइट क्या हो जाएगा फोर नंबर में। चलिए फोर नंबर, फोर नंबर देखिए ऑप्शन आ रहा है बी नंबर, ये है आपका कौन सा, नवाबगंज है। याद रखिएगा कि नवाबगंज पक्षी विहार जो आपका है ये सबसे पहले इसकी स्थापना की गई थी, ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार इनमें से कौन है? प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार इनमें से कौन हो जाएगा? फाइव नंबर का ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो फाइव का ऑप्शन क्या हो जाएगा, मतलब सबसे बड़ा जो पक्षी विहार है वो आपका कौन सा है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन सी हो जाएगा लाख बहोसी, जिसका ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल राइट हो जाएगा। लाख बहोसी पक्षी विहार जो आपका है सबसे बड़ा आपका है, ठीक है ना, कहां पर है आपके कन्नौज में है। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्न में से सुमेलित आपको करना है, यहाँ पर सिक्स वाले में आपको सुमेलित करना है, इसका सही आपका जवाब यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा। चलिए सिक्स वाले में आपको सुमेलित करना है, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। देखिए भाई नवाबगंज जो पक्षी विहार है वो आपके कहाँ पर है, उन्नाव में है, तो इसका हो जाए आपका दो हो जाएगा। ओखला पक्षी विहार कहाँ पर है, तो आपकी गौतम बुद्ध नगर में है, इसका थ्री हो जाएगा। समसपुर पक्षी विहार कहाँ पर है, तो आपके रायबरेली में इसका फोर हो जाएगा। पार्वती आरंगा पक्षी विहार कहाँ पर है, तो आपके गोंडा में है, तो इसका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। मतलब आपका जवाब बनेगा दो चार दो तीन चार एक, दो तीन चार ऑप्शन क्या दिया है यहाँ पर आपका बी नंबर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है सोनभद्र में निम्न धातु में से कौन सी पाई जाती हैं? सोनभद्र में कौन सी धातुएं पाई जाती हैं सेवन नंबर में। तो देखो सेवन नंबर में क्या होता है, यहाँ पर जो पाया जाता है यूरेनियम तो है नहीं है, यूरेनियम पाया जाता है आपकी कहाँ पर, आ, यूरेनियम ललितपुर में होता है, तो ये तो आपको मिलेगा नहीं। अब यहाँ पर दिया गया है एंड्रासोलाइट, पायराइट और आपका डोलोमाइट। यहाँ पर जो ऑप्शन आपका बी नंबर है तीन चार दो तीन चार, ये इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, चलिए अगला बताइएगा, क्वेश्चन दिया है निम्न में से कौन सा वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी का लोकप्रिय था अब एक पारिस्थितिकी आतंकवादी माना जाता है। अभी हमने आपको बताया था कि ये जो आपका है यूकेलिप्टस है, है ना, गांव में इसे लोग सपेता के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार बताइएगा। प्रदेश का सबसे छोटा वन्य जीव विहार इनमें से कौन सा है? नाइन को ऑप्शन लॉक करिएगा। नाइन को ऑप्शन क्या हो जाएगा? चलिए नाइन का ऑप्शन बनेगा आपका ये नंबर है महावीर प्रसाद द्विवेदी वन्य जीव विहार ललितपुर ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर आपका ए नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा आपसे राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्र में कितने भाग पर वन होना चाहिए? यहाँ पर बताइए जो आपकी वन नीति आई थी, क्या जो आपकी वन नीति आई थी उसके अनुसार जो आपका वन होना चाहिए कितना होना चाहिए? तो भाई तैंतीस परसेंट मतलब ये हुआ, तैंतीस परसेंट मतलब ये हुआ एक बटे तीन भाग पर वन होना आवश्यक है, तो ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है राज्य में एस्बेस्टॉस पाए जाते हैं, राज्य में एस्बेस्टॉस पाए जाते हैं, इनमें से आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो देखिए ग्यारह का ऑप्शन क्या हो जाएगा, ग्यारह का ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नंबर, यहाँ पर मिर्जापुर इसका आंसर है राइट हो जाएगा, मिर्जापुर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे प्रदेश में सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में किस वन्यजीव विहार की स्थापना की गई है? ये क्वेश्चन आपको इसी प्रकार से हमेशा पूछा गया है, याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आपको इसी प्रकार से हमेशा पूछा गया है। तो देखो प्रदेश में सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में किस वन्यजीव विहार की स्थापना की गई? चलिए पर देखिए प्रदेश में सर्वप्रथम आपका जो बारह का ऑप्शन बनेगा कौन सा हो जाएगा? बारह का ऑप्शन बनेगा आपका यहाँ पर ए नंबर हो जाएगा, चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार चंदौली इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। जिन लोगों ने लाइक किया उनके लिए नहीं है, जो लोग लाइक नहीं करते उनके लिए बोल रहे हैं कि ऐसे बच्चे घमंडी होते हैं, और घमंड जो होते हैं घमंडी, उनका घमंड चूर होता है, उनका घमंड चूर होता है, याद रखिए किसी न किसी स्थिति में उनका घमंड जरूर चूर हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर बताइए क्वेश्चन दिया है राज्य में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है। चलिए चलिए राज्य में बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है, यहाँ पर आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो देखिए तेरह का ऑप्शन बनेगा कौन सा, तेरह का ऑप्शन सी हो जाएगा इटावा में है, याद रखिए इटावा। अगला क्वेश्चन दिया गया है उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है, यहाँ पर चौदह का ऑप्शन क्या हो जाएगा? चलिए चौदह का ऑप्शन क्या हो जाएगा? ललितपुर में, है ना, क्या हो जाएगा आपका सी नंबर ललितपुर में। जैसे आपका यूरेनियम हो गया, आपका तांबा हो गया, ये कहाँ होता है? ललितपुर में ही होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है वन वनीकरण वन नवीकरण संसाधन है, ये पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं, तो इन दोनों पॉइंट में क्या सही है? तो देखो यहाँ पर जो कह रहे हैं कि ए और बी दोनों सही हैं, है ना, तो सही है, ये पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं वन, तो देखो यहाँ पर जो ऑप्शन है आपका बी हो जाएगा, मतलब आर।
और आर हैं वो आपके दोनों यहाँ पर सही दिए गए हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना उत्तर प्रदेश में शुभारंभ हुआ था। लेखपाल में कई क्वेश्चन बार, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए यहाँ पर दिया गया है द ऑपरेशन ग्रीन परियोजना, ऑप्शन हो जाए आपका सी नंबर 2001 में। कब? 2001, इसका ऑप्शन बने आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार पाए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं? तो यहाँ पर देखिए आपका जो सोनभद्र का सिंगरौली क्षेत्र है, क्या है? सोनभद्र का जो सिंगरौली क्षेत्र है, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला, अगला बताइएगा, क्वेश्चन दिया गया है कि सुमेलित कीजिए। यहाँ पर सुमेलित करना है कि कौन सी चीज कहाँ पर पाई जाती है, कौन सी चीज कहाँ पर पाई जाती है, यहाँ पर आपको सुमेलित करना है। देखिए कह रहा है सोनभद्र में क्या मिलता है? सोनभद्र में तो देखो आपका ललितपुर में हम तांबा लगा देते हैं, ठीक है, मतलब ललितपुर में तांबा हो गया। और इसके बाद यहाँ पर प्रयागराज में मिलता है नॉन प्लास्टिक फायर क्ले मिलता है। मिर्जापुर की बात करते हैं, मिर्जापुर में तो मिर्जापुर में क्या मिल जाता है भाई? ये नहीं बनेगा। चलिए देखते हैं फिर से, देखिए कौन सा इसमें बनेगा, इसमें कौन सा बन सकता है। सोनभद्र जो आपका है, सोनभद्र चूने का पत्थर इसका होगा 4 नंबर। प्रयागराज की बात करते हैं तो ये होती है शीशे की बालू, भाई प्रयागराज में शीशे की बालू इसका 3 हो जाएगा। ललितपुर में जो मिलता है वो आपका तांबा मिलता है, इसका 2 हो जाएगा। मिर्जापुर में जो मिलता है वो नॉन प्लास्टिक मिलता है, मतलब इसका जो आपका ए हो जाएगा। ये इसका सीरीज बनेगी, क्या सीरीज बनेगी? ये सीरीज इसकी बनेगी, ठीक है। तो इसका हो जाएगा 4 3 2 1, 4 3 2 1 ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्न जनपदों में से कौन सर्वाधिक वनाच्छादित है? निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक वनाच्छादित दिया गया है? 19 का ऑप्शन बताइएगा, 19 का आंसर इनमें से राइट क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखिए जो वन है सर्वाधिक कहाँ पर है? आपके सोनभद्र में है। कहाँ पर है भाई? तो आपके सोनभद्र में है, तो ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर आपका बन जाएगा आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, सुराहताल पक्षी विहार अवस्थित है। सुराहताल पक्षी विहार अवस्थित है, ये कहाँ पर है? चलिए 20 नंबर का जवाब दीजिएगा, सुराहताल पक्षी विहार। चलिए सुराहताल की अगर हम बात करते हैं तो देखिए कुछ लोग जवाब दे भी रहे हैं, बलिया में है, बिल्कुल सही है। याद रखिए चित्तू पांडे का संबंध बलिया से, तो ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर बलिया। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर 21 नंबर दिया गया है। कह रहा आपसे यहाँ पर दिया गया है कि कोयला सोनभद्र, बलुआ पत्थर मिर्जापुर, सिल्का बालू प्रयागराज, यूरेनियम झांसी। तो आप बताइए क्या यूरेनियम झांसी में मिलता है? क्या मिलता है क्या भाई? नहीं मिलता है ना, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका डी नंबर है, ये हो जाएगा यूरेनियम मिलता है आपके ललितपुर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार स्थित है। प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार कहाँ पर है? 22 नंबर में। तो देखिए भाई आपके कहाँ पर है? हस्तिनापुर में है, जो कि मेरठ। ऑप्शन बने आपका सी नंबर है कि प्रदेश का सबसे बड़ा वन्य जीव विहार आपका हस्तिनापुर, ऑप्शन बने आपका यहाँ पर आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख आपकी खनिज इनमें से कौन से हैं?
उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले जो खनिज हैं इनमें से कौन हो जाएंगे? तो यहाँ पर देखिए जो आपका दिया रॉक फास्फेट और आपका डोलोमाइट, ठीक है, तो आपका जवाब हो जाए आपका सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है सुमेलित करना है, यहाँ पर बताइए क्या सही सुमेलित है चौबीस नंबर में। चलिए चौबीस नंबर बताइए कि क्या सही सुमेलित आपका दिया गया है। हम ऑप्शन आपको दिखा दे रहे हैं, अब ऑप्शन से बताइए कि यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा। देखो भाई सोनभद्र जो आपका है, सोनभद्र में क्या मिलता है? सोनभद्र में क्या मिल जाता है? सोनभद्र में जो मिलता है वो चूना पत्थर मिलता है, इसका दो हो जाएगा। ललितपुर में क्या मिलता है? तो आपका तांबा मिलता है, इसका थ्री हो जाएगा। प्रयागराज में क्या मिलता है? तो आपका सिल्का बालू मिलता है, तो इसका वन हो जाएगा। मतलब यहाँ पर हो जाएगा दो तीन एक, दो तीन एक ऑप्शन हो जाएगा आपका सी नंबर है राइट होगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन एक खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है? यहाँ पर बताइए कि उत्तर प्रदेश में ऐसा कौन सा खनिज है जो नहीं पाया जाता है, नहीं पाया जाता है। चलिए चूना पत्थर, अभ्रक, बॉक्साइट या जिप्सम, कौन सा बनेगा? चलिए पच्चीस नंबर में ऑप्शन हो जाए आपका अभ्रक, याद रखिएगा अभ्रक आपके उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है, ऑप्शन हो जाए आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से यूरेनियम कहाँ पर मिलता है? यूरेनियम कहाँ मिलता है? इसका आंसर लॉक करिए। चलिए यूरेनियम अभी हमने आपको बताया था यूरेनियम कहाँ है, तो आपके ललितपुर में। कहाँ पर? आपके ललितपुर, इसका ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया है कि राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य, राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? चलिए यहाँ पर बताइए, यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा? चलिए कह रहा आपसे राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? सत्ताईस का ऑप्शन क्या बनेगा? तो सत्ताईस का ऑप्शन सी हो जाएगा आपके हरियाणा में। कहाँ पर है? आपके हरियाणा ऑप्शन बनेगा, यहाँ पर आपका सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। देखो उत्तर प्रदेश का भी है, मध्य प्रदेश का भी है, राजस्थान का भी है, लेकिन आपके हरियाणा का ये नहीं है। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया, देखो 2020 में भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि निम्नलिखित में से किसका प्रयोग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया जा रहा है? चलिए बताइएगा कि किसका प्रयोग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया जा रहा है, राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया जा रहा है। चलिए प्रयागराज व हल्दिया के मध्य गंगा, है ना, मतलब जो ऑप्शन है वो आपका हो जाएगा आपका ए नंबर है, प्रयागराज से हल्दिया, ये आपका किया जा रहा है, तो ऑप्शन क्या बनेगा? ए नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है भाई। अगला बताइएगा, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे कितने जिलों से गुजरता है? पूर्वांचल एक्सप्रेसवे जो गुजरता है वो कितने जिलों से गुजरता है? यहाँ पर आंसर आपका राइट क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा नौ। कितना हो जाएगा भाई? नौ। इसका जो ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा वो आपका हो जाएगा कौन सा? डी नंबर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है भाई, डी नंबर इसका राइट हो जाएगा, डी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे पूरा पश्चिम और उत्तर दक्षिण के जो कॉरिडोर हैं, अर्थात जो सिक्स लेन है, वो आपके जो मिलते हैं एक दूसरे को कहाँ पर मिलते हैं? ये जो आपके मिलते हैं कहाँ पर मिलते हैं, इसका आंसर जवाब दीजिएगा।
चलिए तो देखिए भाई यहाँ पर जो आपका थ्री का ऑप्शन है वो आपका हो जाएगा सी नंबर आपके झांसी में। कहाँ पर? आपके झांसी में मिलते हैं, ठीक है। अगला बताइएगा क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे निम्नलिखित में से कौन सा नवीन राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या चवालीस से जुड़ा हुआ है? यहाँ पर बताइएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा नवीन राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या चवालीस से जुड़ा है, जो आपका एन एच फोर्टी फोर है, यहाँ पर जुड़ा है कौन? तो आपका आगरा। यहाँ पर आंसर बनेगा फाइव का ऑप्शन ए नंबर इसका राइट बन जाएगा। अगला दिया गया है सुमेलित करना है, आपका सूची फर्स्ट और सूची सेकंड आपको दिए गए हैं और इस प्रकार से यहाँ पर आपको मिलान करना है, ठीक है। और हम आपको सभी ऑप्शन दिखा दे रहे हैं, तो अब आप बताइए कौन सा यहाँ पर हो जाएगा। प्रयागराज में बताइए कौन सा है। प्रयागराज में, प्रयागराज में बमरौली है। चलिए भाई बमरौली थ्री हो जाएगा। लखनऊ में जो आपका है, लखनऊ में कौन सा है? लखनऊ में जो आपका है चकेरी हो जाएगा, सॉरी सॉरी कानपुर में जो आपका है वो चकेरी हो जाएगा फोर नंबर है। लखनऊ में जो आपका है वो आपका अमौसी हो जाएगा और वाराणसी में हो जाएगा बाबतपुर हो जाएगा। इसका वन हो जाएगा, इसका बनेगा आपका दो हो जाएगा। तो तीन चार एक दो क्या बनेगा? तीन चार एक दो जो कि ऑप्शन है यहाँ पर आपका डी नंबर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला है कि दक्षिण तथा उत्तर दक्षिण पूरा पश्चिम गलियारे कहाँ मिलते हैं? उत्तर दक्षिण पूरा पश्चिम के गलियारे मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं? सेवन का ऑप्शन क्या बनेगा? तो आपका जवाब हो जाएगा नंबर झांसी में। कहाँ पर? आपके झांसी में। अगला क्वेश्चन दिया गया है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से यहाँ पर सुमेलित करना है। आपके हवाई अड्डे दिए गए हैं, हवाई अड्डों का मिलान करना है। चलिए चलिए देखिए यहाँ पर दिया गया है बमरौली। बमरौली अभी हमने बताया था कहाँ पर है आपके प्रयागराज में, इसका फोर हो जाएगा। चकेरी आपके कहाँ पर है? तो आपके कानपुर में इसका थ्री हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद दिया गया है हिंडन, हिंडन आपके गाजियाबाद में हो जाएगा, वन हो जाएगा। और फुर्सतगंज कहाँ पर है? फुर्सतगंज है आपके रायबरेली में, तो इसका हो जाएगा दो नंबर। तो इसका स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं जिन्हें लेना है, है ना। वैसे तो आप लोगों को रट गया होगा, हमें पता है कि UPGK के आपके आप लोग सबसे बड़े शेर हैं। तो यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा कौन सा? चार तीन एक दो, चार तीन एक दो ऑप्शन बने आपका बी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया है उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय जलमार्ग नौ द्वारा नहीं जोड़ा जाता है? चलिए राष्ट्रीय राजमार्ग दिया है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या नौ द्वारा नहीं जोड़ा है। तो देखिए यहाँ पर यूपी का सबसे बड़ा आपका ये है, है ना, जीटी रोड जिसे बोलते हैं, तो नाइन नंबर का आपका है, है ना। पहले सेवन था, अब यहाँ पर नाइन है। तो यहाँ पर बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो बारह का जो ऑप्शन बनेगा वो आपका हो जाएगा सी नंबर आपका लखनऊ, ठीक है। लखनऊ इसके अंतर्गत आपका नहीं आता है, याद रखिएगा, सी नंबर बनेगा। अगला है प्रदेश में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग इनमें से कौन सा है? प्रदेश में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग तेरह का ऑप्शन देना है, यहाँ पर तेरह का ऑप्शन में से राइट क्या हो जाएगा? गया है एन एच उन्नीस हो गया है, ऑप्शन में आपको नहीं दिया गया है तो नोट कर लीजिएगा। अब आपके ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो ऑप्शन आपको डायरेक्ट इस क्वेश्चन का आंसर नोट करिएगा कि प्रदेश में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग जो आपका है एन एच उन्नीस है। क्या है? एन एच उन्नीस है।
आ, पहले इसका पुराना नाम था एन एच टू, है ना, और जीटी रोड का हिस्सा भी था और एन एच टू दिल्ली से कोलकाता तक जाता था। लेकिन ऑप्शन में आपको नहीं है तो आपको डायरेक्ट नोट कर लीजिएगा कि अब यूपी का सबसे लंबा हो चुका है कौन सा, एन एच उन्नीस, इसका आंसर आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, सुमेलित यहाँ पर करना है। भैया आपके हवाई अड्डे फिर से आ गए हैं, इन हवाई अड्डों को फिर से सुमेलित करना है, इन हवाई अड्डों को। चलिए तो देखिए भाई आपके सामने ऑप्शन आ गए हैं, अब आप लोग जल्दी सॉल्व करिएगा। चलिए जी हाँ, वही आपका है, उन्हीं में नाम परिवर्तन हो गए हैं ना। चलिए यहाँ पर बताइए क्या हो जाएगा, बड़ी जल्दी आप लोग लगा दिए भाई। चलिए देखो लखनऊ में कौन सा है भाई, लखनऊ में जो आपका है कौन सा है, सब लोगों ने पहले ही से लॉक कर दिया, लाइक कर मतलब लॉक कर दिया है, सही सही जवाब। चलिए सही जवाब इसका हो जाएगा कौन सा, मतलब तीन, मतलब कह सकते हैं लखनऊ में अमौसी हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। और वाराणसी जो आपका है बाबतपुर हो जाएगा, इसका वन हो जाएगा। कानपुर में आपका चकेरी है, इसका चार हो जाएगा। आगरा में खिरिया है तो इसका दो हो जाएगा। तो तीन एक चार दो, तीन एक चार दो, इसका आंसर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहे हैं निम्नलिखित में से सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग इनमें से कौन सा है। चलिए शायद हम्म क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि निम्नलिखित में से देश का सबसे लंबा आंतरिक जल मार्ग इनमें से कौन सा है। आंतरिक जलमार्ग पूछा गया है पंद्रह नंबर में, बताइएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, तो यहाँ पर देखो आपका प्रयागराज से जो हल्दिया है, है ना, प्रयागराज से जो हल्दिया है वाटर हाईवे वन, यही सबसे लंबा है, ऑप्शन आपका डी नंबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है यमुना एक्सप्रेसवे किसके बीच आपका है, यमुना एक्सप्रेसवे किसके बीच है, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। चलिए थोड़ा जूम कर देते हैं, जूम हो गया है। चलिए यमुना एक्सप्रेसवे किन के बीच आपका जाता है, सोलह नंबर का ऑप्शन क्या बनेगा, सोलह का ऑप्शन बी हो जाएगा आगरा से ग्रेटर नोएडा, मतलब ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर हो जाएगा, ठीक है। अगला बताइएगा, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है यमुना एक्सप्रेसवे निम्नलिखित में से कहां से नहीं गुजरता है, यमुना एक्सप्रेसवे कहां से नहीं गुजरता है, यहाँ पर जो आंसर होगा वो आपका कौन सा हो जाएगा। चलिए तो देखिए भाई सत्रह का जो ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर हो जाएगा, गौतम बुद्ध नगर से, अलीगढ़ से, मथुरा से, लेकिन हाथरस से नहीं जाता है। कहाँ से? तो आपके हाथरस से नहीं जाता है। यहाँ पर आंसर जो बनेगा वो आपका सी नंबर हो जाएगा हाथरस, ठीक है। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। देखो भाई चकेरी में कानपुर, अ, मतलब कानपुर में चकेरी है, वाराणसी में बाबतपुर है, लखनऊ में आपका अमौसी है, आगरा में फुर्सतगंज दिया गया है। भाई ये सही है क्या? नहीं है ना, क्योंकि भाई फुर्सतगंज तो आपकी रहे बरेली, रायबरेली में है, इस कारण से ये तो आपका गलत हो गया है, ठीक है, आगरा में नहीं है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि Lucknow Agra green field expressway निम्नलिखित में से किस जिले से नहीं गुजरेगा। मतलब Lucknow Agra green field expressway है, ये जो नहीं गुजरेगा कहां से नहीं गुजरेगा, उन्नीस नंबर में। तो देखिए भाई उन्नीस नंबर में जो आपका दिया गया है कानपुर देहात, हरदोई, फिरोजाबाद, कन्नौज, यहाँ पर आंसर बनेगा ए नंबर कानपुर देहात से, याद रखिएगा जो Lucknow Agra green field expressway है ये आपके कानपुर देहात से नहीं गुजरेगा, वहीं पर हरदोई से भी है, कन्नौज से भी है और आपकी फिरोजाबाद से है। तो यहाँ पर आंसर बनेगा ए नंबर हो जाएगा। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, देश की तीसरी रेल कोच फैक्ट्री स्थापित की गई है। देश की तीसरी रेल कोच फैक्ट्री स्थापित की गई है, ये कहाँ पर स्थापित की गई है? चलिए, जितने लोग भी यहाँ पर हंस रहे हैं वो लोग अपना कमेंट बॉक्स में पर ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन पर भी ध्यान देते रहिए, है ना। चलिए, बीस नंबर का ऑप्शन क्या बनेगा? बी नंबर आपका हो जाएगा राय बरेली, है ना। क्या हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा राय बरेली हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के उत्तर दक्षिण और पूर्व पश्चिम जो गलियारे मिलते हैं वो आपके कहाँ पर मिलते हैं? बार बार क्वेश्चन आपका मिल रहा है और हमने बताया है कहाँ पर, तो आपके झांसी में मिलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है कि आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की लंबाई जो है वो कितनी है? आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की लंबाई है वो आपकी कितनी है, यहाँ पर बताइए बाईस नंबर में। तो देखिए भाई यहाँ पर हो जाएगा 300 किलोमीटर, ठीक है, 300 किलोमीटर। यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा? यहाँ पर आपका ए नंबर 300 किलोमीटर इसका आंसर आपका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है आपसे हाल ही में किसी अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिला है। चलिए बताइएगा कि हाल ही में किसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिला है, यहाँ पर जवाब दीजिए, आपका जवाब इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए कौन बनेगा? तो अभी देखो आपका बताया है आंसर कुशीनगर हवाई अड्डा है, इसे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिला है। ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? डी नंबर है, यहाँ पर राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला बताइएगा क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जो जनपद है आपका इनमें से कौन सा है? उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जो जनपद है इनमें से आपका राइट क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर जवाब दीजिए, इसका आंसर क्या राइट हो जाएगा। चलिए तो देखिए भाई यहाँ पर हो जाएगा लखीमपुर खीरी, क्या बनेगा? बी नंबर हो जाएगा लखीमपुर खीरी है जिसका क्षेत्रफल आपका सबसे क्या है आपका अधिक है। क्लियर है ना भाई? चलिए अगला बताइएगा कि 2011 के अनुसार 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर पूछा गया है। चलिए बताइएगा कि प्रदेश में जो पुरुष साक्षरता दर है वो आपकी कितनी है, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा। चलिए फटाफट जवाब दीजिए भाई सभी लोग। यहाँ पर देखिए इसका जो आंसर बनेगा आपका दो नंबर का, वो ऑप्शन बने आपका बी नंबर 77.3 हो जाएगा। 77.3 इसका आंसर है आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला बताइएगा, कह रहा आपसे जनगणना 2001 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक साक्षर है? सर्वाधिक साक्षर कौन है? आप आप लोग जवाब दीजिएगा, हम बाद में जवाब देंगे और आप लोग और जल्दी जवाब दीजिएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा थ्री नंबर में, तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपका जैन हो जाएगा, सी नंबर जैन। अगला बताइएगा 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात बताइएगा। चलिए यहाँ पर बताइएगा, चलिए 2011 के अनुसार राज्य में शिशु लिंगानुपात पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर फोर का जवाब बनेगा, बी हो जाएगा 902। क्या हो जाएगा भाई? 902 हो जाएगा, शिशु लिंगानुपात पूछा गया है। अगला दिया गया है 2011 के अनुसार राज्य में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग कितना है? तो महिला आबादी कुल आबादी का, कुल आबादी का है 48 परसेंट। क्या बनेगा? ए नंबर हो जाएगा 48 परसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात का विभेद सर्वाधिक रूप से जो घटा था वो कब घटा था? चलिए उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात का विभेद जो रहा है वो सर्वाधिक रूप से घटा था, ये कब घटा था? यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा सिक्स नंबर में। चलिए देखिए भाई सिक्स का जो ऑप्शन बनेगा वो आपका डी हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्यानवे से लेके 2001 में हो जाएगा, मतलब ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर बनेगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा आपसे कि प्रदेश में जनसंख्या की दस की वृद्धि दर अधिकतम थी। चलिए यहाँ पर बताइए प्रदेश में जनसंख्या की जो दस की वृद्धि दर रही है अधिकतम वो कब रही थी? तो इक्यानवे से लेके 2001 में रही है। यहाँ पर ऑप्शन क्या बनेगा? यहाँ पर डी हो जाएगा। अच्छा इसमें क्या है? अनुपात, अच्छा लिंगानुपात था। तो यहाँ पर 10 की वृद्धि दर जो अधिकतम रही थी वो आपके डी हो जाएगा इक्यानवे से लेके 2001 में। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि प्रदेश की जनसंख्या में सर्वाधिक 10 की वृद्धि दर कब देखने को मिली? जनसंख्या में सर्वाधिक दस की वृद्धि दर जो देखने को मिली वो कब देखने को मिली थी? यहाँ पर हो जाएगा इक्यानवे से लेके 2000, यही इसका आंसर आपका सी हो जाएगा इक्यानवे से 2001। अगला क्वेश्चन दिया है 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में एसटी की सर्वाधिक सांद्रता कहाँ पर है? एसटी जो आपकी है वो आपको कहाँ मिलती है? नाइन का ऑप्शन बनेगा क्या? सी नंबर आपके सोनभद्र, इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर सोनभद्र। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि उत्तर 2011 के अनुसार केवल निगम क्षेत्र में 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगरों का सही क्रम इनमें से क्या है? मतलब 10 लाख 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले जो आपके हैं नगर, इनमें से कौन से हैं? 10 नंबर में देखो भाई यहाँ पर आपका लखनऊ है, फिर कानपुर भी है, फिर आपका गाजियाबाद, फिर आपका आगरा। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका सी नंबर है, यहाँ पर राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल कहाँ का है? तो लखीमपुर खीरी हो जाएगा, ऑप्शन बनेगा आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर पूछा गया है, बताइए पुरुष साक्षरता दर जो है वो कितनी है टू नंबर में। चलिए टू को ऑप्शन की बात करते हैं तो बी हो जाएगा 77.3 इसका आंसर बने जाएगा। रिपीट क्वेश्चन हुआ है। अगला क्वेश्चन दिया गया है जनगणना 2001 के अनुसार कौन से सर्वाधिक साक्षर हैं? ये भी क्वेश्चन आपका, अच्छा पीडीएफ ही रिपीट हो गई है भाई, पीडीएफ ही क्या हो गया है, रिपीट हो गई है, क्वेश्चन रिपीट आपके हो गए हैं।
चलिए यहाँ पर बताइए 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो जिला है वो आपका कौन सा है? तो आपका गाजियाबाद हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? गाजियाबाद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा आपसे 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला पुरुष अनुपात बताना है। चलिए यहाँ पर बताइएगा कि 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला पुरुष अनुपात इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए महिला पुरुष अनुपात यहाँ पर ऑप्शन क्या बनेगा 12 नंबर में, तो ऑप्शन बी हो जाएगा 912 और 1000, है ना। महिलाएं कितनी हैं? 912 हैं, तो पुरुष कितने हैं? 1000 हैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है 2011 के अनुसार सर्वाधिक नगरीय आबादी वाला जनपद कौन सा है? नगरीय आबादी जो मिलती है वो कहाँ मिलेगी? नगरीय आबादी है आपके गाजियाबाद में, इसका ऑप्शन बने आपका बी नंबर है गाजियाबाद में, इलाहाबाद नहीं है भाई। यहाँ पर आंसर बनेगा आपका बी नंबर है गाजियाबाद बनेगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि 2011 के अनुसार जनसंख्या में किस धार्मिक समुदाय का उत्तर प्रदेश में तीसरा स्थान है? तीसरा स्थान पूछा गया है, तीसरा स्थान है किसका? तो तीसरा स्थान है आपके सिखों का है। किसका है? सिखों का है, ठीक है। अगला बताइएगा, कह रहा है 2011 के अनुसार उच्चतम साक्षरता दर पूछा गया है, तो उच्चतम साक्षरता दर जो है वो आपकी किसकी है? तो आपके देखिए आपके गौतम बुद्ध नगर तो ऑप्शन में है नहीं, तो आपका कानपुर हो जाएगा। ऑप्शन क्या बनेगा यहाँ पर? सी नंबर कानपुर नगर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला यहाँ पर है? 16 का ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? 16 नंबर में। चलिए ये है गौतम बुद्ध नगर, क्या हो जाएगा? सी नंबर है गौतम बुद्ध नगर हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है 2011 के अनुसार सर्वाधिक औसत साक्षरता वाले चार जिले पूछा गया है। औसत साक्षरता पूछा गया है 77 मतलब 17 का ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा। देखो गौतम बुद्ध नगर है, फिर कानपुर नगर है, औरैया है, फिर इटावा है, ठीक है। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका भी हो जाएगा गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर, औरैया, फिर आपके इटावा, आंसर बनेगा आपका बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाले चार जिले पूछा गया है, तो सर्वाधिक चार जिले कौन हो जाएंगे? साक्षर में बात कर रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए आंसर क्या हो जाएगा, तो गौतम बुद्ध नगर दिया है, कानपुर नगर है, औरैया है, फिर आपका इटावा है। तो यहाँ आंसर क्या बनेगा? बी नंबर हो जाएगा गौतम बुद्ध नगर, कानपुर, औरैया, फिर इसके बाद इटावा आता है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जनगणना 2011 के अनुसार निम्न कथनों में से कौन सा सही दिया गया है? कुछ इस प्रकार से कूट आपके पॉइंट दिए गए हैं, यहां पर देखना है इस प्रकार से, ठीक है। चलिए 19 नंबर का जवाब दीजिए। 19 नंबर में यहाँ पर क्या हो सकता है राइट? देखिए पहला पॉइंट दिया है कि न्यूनतम साक्षरता वाला जिला है कि आपके श्रावस्ती, पहला पॉइंट सही दिया है। सर्वाधिक लिंगानुपात दिया है देवरिया में, तो देवरिया तो आपका है नहीं है। न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला आपका यहाँ पर ललितपुर है, तो ललितपुर हो जाएगा। नगर निगम क्षेत्र की जनसंख्या के आधार पर ये नहीं होगा। देखो यहाँ पर जो आपका आंसर बनेगा आपका बी हो जाएगा एक और तीन, इसका ऑप्शन बने आपका बी नंबर हो जाएगा। नोट कर लीजिएगा, यहाँ पर ऑप्शन बने आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हाँ जी हाँ जौनपुर है, ठीक है। अगला बताइए क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है 2011 के अनुसार राज्य में एक हज़ार बालकों पर बालिका शिशु की जो संख्या है वो कितनी है? यहाँ पर बताइए कह रहा आपसे कि 2011 के अनुसार राज्य में 1000 बालकों पर बालिका शिशुओं की संख्या। तो भाई ये बताइए कि बालिका जो शिशु है वो कितनी है? तो 902 अभी हमने बताया था 902 ऑप्शन बनेगा यहाँ पर बी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि 2001 और 2011 की अवधि में प्रदेश में जनसंख्या जो वृद्धि दर हुई है वो कितनी हुई है? वृद्धि दर जनसंख्या के पूछा गया है, जनसंख्या वृद्धि दर कितनी हो जाएगी? तो अभी देखो भाई को हो जाएगा बीस दशमलव दो दो, क्या हो जाएगा? डी नंबर का हो जाएगा बीस दशमलव दो दो, इसका आंसर आपका राइट हो जाएगा बीस दशमलव दो दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है 2011 के अनुसार जनसंख्या के घटते क्रम में जिलों को व्यवस्थित क्रम में आपको बताना है। तो देखिए भाई जनसंख्या के हिसाब से पूछा है और आपको पता है कि सबसे ज्यादा जनसंख्या कहाँ पर है? इलाहाबाद अर्थात प्रयागराज में। तो इसका मतलब है कि पहला आपका प्रयागराज हो गया, प्रयागराज के बाद फिर इसके बाद देखा जाए तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका मुरादाबाद हो गया, फिर आपका यहाँ पर गाजियाबाद, फिर आपका लखनऊ। तो ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर हो जाएगा। देखिए बाईस का ऑप्शन बनेगा आपका ए नंबर है प्रयागराज, गाजियाबाद, मुरादाबाद, मतलब यहाँ पर मुरादाबाद, फिर गाजियाबाद, फिर लखनऊ, इसका ऑप्शन ए नंबर हो जाएगा। मतलब सबसे ज्यादा आपके प्रयागराज में है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है 2011 के अनुसार किस जिले में साक्षरता उच्चतम है? चलिए सर्वाधिक साक्षर पूछा गया है तो आप बताइए क्या हो जाएगा, तेईस नंबर में ऑप्शन ए हो जाएगा गौतम बुद्ध नगर। अगला क्वेश्चन दिया गया है 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, इसका जवाब जल्दी से दीजिएगा। 2011 के अनुसार क्या सही नहीं है, 24 नंबर में जितने लोग जवाब देंगे उन्हीं का समझेंगे कि वो लोग सही जवाब दे रहे थे, मतलब सही कुछ है, लेकिन चलिए कह रहे यहाँ देश की जनसंख्या का 16.5 परसेंट निवास करते हैं, पहला पॉइंट तो सही दिया गया है। फिर दिया गया है यहाँ देश के सर्वाधिक बच्चे पाए जाते हैं, ये भी सही दिया गया है। इसकी दस की वृद्धि दर सत्रह दशमलव सात दिया गया है, क्या ये सही है क्या भाई? ये सही है क्या? सत्रह दशमलव सात नहीं होती है, कितनी होती है? अभी हमने बताया था बीस दशमलव दो दो, क्या बीस दशमलव दो दो होता है। तो इसका मतलब है ऑप्शन सी वाला आपका गलत है। इसका लिंगानुपात 912 है जो कि सही दिया गया था, ठीक है। अगला बताइएगा, कह रहा है आपसे 2011 के अनुसार कूट से सही आपको बताना है, अनुसार कूट से सही बताना है। ये पॉइंट आपसे दिया गया है 25 नंबर में, ये पॉइंट इस प्रकार से दिया गया है 25 वाले में। चलिए देख लेते हैं। कह रहा है देश में या क्षेत्रफल में या देश का सबसे बड़ा पांचवा बड़ा है, तो पांचवा तो नहीं है, चौथा नंबर का है, तो इसका मतलब ये गलत हो गया। फिर कह रहा है देश की जनसंख्या में सोलह दशमलव पांच परसेंट का योगदान है, मतलब ये तो सही दिया है। इसका यौन अनुपात राष्ट्रीय औसत से अधिक है, नहीं, ये आपका गलत है। इसकी साक्षरता राष्ट्रीय औसत से कम है, तो यहाँ पर देखिए ये आपका डी सही है, मतलब कह सकते हैं चौथा भी सही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहला गलत है और तीसरा गलत है, सही कौन है? दूसरा और चौथा, तो दूसरा और चौथा कहाँ पर है? सी नंबर आपका हो जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, बाद में अपना मिलान कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है 2011 के अनुसार प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षर हैं? सबसे कम महिला साक्षर पूछा गया है, तो आपको पता होगा कि सबसे कम पढ़ी लिखी कहाँ पर है? रामपुर में है। ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका देखिए डी हो जाएगा, डी हो जाएगा रामपुर में, है ना, सबसे कम पढ़ी लिखी है अगला है कि निम्नलिखित में से कौन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद है? जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद सत्ताईस नंबर में। तो यहाँ पर देखिए आपका प्रयागराज, क्या हो जाएगा भाई? प्रयागराज ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, जनसंख्या 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? चलिए जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला यहाँ पर 28 नंबर में, तो आपका देखिए गौतम बुद्ध नगर यहाँ पर हो जाएगा, गौतम बुद्ध नगर, है ना। चलिए अगला बताइएगा कि जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जिला, सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो देखो यहाँ पर महोबा जो आपका है, क्वेश्चन पूछा भी गया था, याद रखिए महोबा में जो आपकी है सबसे कम जनसंख्या है, ऑप्शन में आपका बी नंबर, सी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में 10 लाख ही नगरों की संख्या, 10 लाख ही नगरों की संख्या भाई कितनी है? तो अभी हमने बताया था सात है, कितनी है? सात है, ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर आपका बी नंबर। अगला क्वेश्चन दिया गया है जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? चलिए सबसे कम जनसंख्या वाला जो जिला है इनमें से राइट कौन सा हो जाएगा? और इस प्रश्न का जवाब अब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ठीक है। इसका जवाब सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, ऑफलाइन कमेंट करेंगे। और जो लोग भाई अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, वीडियो को लाइक करिएगा। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।